हेलो, आज इस वीडियो में मैं आपको formic एसिड की लेबोरेटरी मेथड यानी प्रयोगशाला विधि बताऊंगा कि प्रयोगशाला में formic एसिड को कैसे प्राप्त किया जा सकते हैं। यूपी बोर्ड के एग्ज़ाम में ये काफ़ी पूछा जाता हो और इस साल ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो इसे ज़रूर याद कर लें, समझ लें और सिंपली वहाँ फिगर बनाएं इसका और दो तीन रिएक्शन लिखनी है कैसे बनना है ये। कभी-कभी वो एक दो केमिकल रिएक्शन भी पूछ लेता है या फिजिकल प्रॉपर्टीज़, तो उसको ध्यान में रखते हुए सबसे पहले एक सिंपल सा एक फ्लास्क, फ्लास्क को लेबोरेटरी मेथड करते गए हैं। एक फ्लास्क लेते हैं राउंड शेप का, गोले आकार का, उसे स्टैंड पर कस दिया जाता है, फिट कर दिया जाता है। उसमें ग्लिसरॉल और ऑक्सैलिक एसिड को भर दिया जाता है जितनी आवश्यकता के अनुसार। उसके बाद एक सैंड बाथ लिया जाता है, जो फ्लास्क को सैंड बाथ पर रखा जाता है और वहाँ से बर्नर, जिसमें ये गर्म किया जाता है बर्नर से। यहाँ पर एक थर्मोमीटर लगाया जाता है। इस थर्मोमीटर से ये ना 110 डिग्री यानी 100 से 110 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर रहना चाहिए इसका। इसमें जो रिएक्शन होती हैं, जो वेपर बनती हैं formic एसिड की और अन्य चीज़ें भी होती हैं, तो ये कंडेंसर के थ्रू इसमें ये रिसीवर में आते हैं, जिसमें formic एसिड प्राप्त हो जाता है। कंडेंसर में एच टू इसे ठंडा करने के लिए, ताकि ये वेपर ठंडे हो जाएं और ये वेपर फॉर्म में आ रहा होता है, इसलिए वेपर इसमें इकट्ठे हो जाएं और आराम से सेव कर लिए जाते हैं इसमें। तो ग्लिसरॉल ऑक्सैलिक एसिड को जब भी हम गर्म करते हैं तो oxalic acid C two O four H two plus glycerol C H two O H C H O H C H two O H, इनको हीट किया जाता है वन टेन यानी एक से दस डिग्री सेंटीग्रेड पर जब भी इसे गर्म करेंगे तो formic एसिड बनता है और कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से रिमूव हो जाती है और यहाँ पर ये प्राप्त हो जाता है formic एसिड। अब जो formic एसिड होता है सॉल्यूशन, ये जो formic एसिड हमें प्राप्त होता है लेड कार्बन के साथ गर्म करते हैं इसे, तो लेड कार्बन के साथ जब भी गर्म करेंगे तो हमें लेड फॉर्मेट प्राप्त होता है। लेड फॉर्मेट को ड्राई हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म किया जाए तो हमें formic एसिड प्राप्त होता है, जिसमें लेड सल्फेट गैस के रूप में निकल जाता है। तो जो formic एसिड है ये, अब ये बिल्कुल प्योर फॉर्म हो। कभी-कभी ये रिएक्शन पूछता है कि कोई भी दो रिड्यूसिंग रिएक्शन बताइए formic एसिड की। ये इसकी लेबोरेटरी मेथड है पूरा, जितना मैंने बताया है उतना ही लिखना है। ये वहाँ पर ध्यान देने की बात है कि कभी भी एग्ज़ाम में ये सब नहीं लिखना है कि हमने एक स्टैंड लिया, हमने एक फ्लास्क लिया, वहाँ स्टैंड पर लगाया, ये कंडेंसर लगाया, ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर ये फिगर ज़रूर बनाएं, ये चित्र बनाएं और लिखें कि लेबोरेटरी में formic एसिड को निम्न चित्र के अनुसार बनाया जा सकता है।
या बनाया जाता है, तो आप लिखेंगे कि उसमें फ्लास्क में ऑक्सैलिक एसिड ग्लिसरॉल लेते हैं, प्लस उसको गर्म किया जाता है एक से दस डिग्री सेंटीग्रेड पर, जो कंडेंसर में हमें प्राप्त हो जाता है। जो formic एसिड, जो formic एसिड मिलता है इसमें, उसको हम लेड कार्बन के साथ गर्म करते हैं तो हमें लेड फॉर्मेट मिलता है। इसे लेड फॉर्मेट को ड्राई हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ गर्म करने पर, जो इसे सौ डिग्री सेंटीग्रेड गर्म करने पर formic एसिड प्राप्त होता है और लेड सल्फाइड बेस्ट के रूप में निकल। आप बहुत सिंपल बनाइए इसको, बड़े आराम से। ये ज़रूरी नहीं है किताब में बना वही है, लेकिन सिंपल से बना दीजिए जल्दी से, टाइम कंज्यूम नहीं होना चाहिए, आराम से बना सकते हैं आप इसे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है यूपी बोर्ड के लिए इस साल। formic एसिड की दो रिड्यूसिंग प्रॉपर्टीज़ कभी-कभी पूछता है वो, तो दो रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी के लिए एक रिएक्शन होती है कि टॉलेंस रीजेंट के साथ क्रिया करता है और एक है ये फेलिंग सॉल्यूशन के साथ। तो रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी एक, जैसे टॉलेंस रीजेंट के साथ कैसे क्रिया करता है, टॉलेंस रीजेंट के साथ दो रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी है इसकी, अपसाइड प्रॉपर्टी जिसे कहते हैं। Number one, reaction with Tollens reagent, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है वैसे भी। Tollens reagent formic acid H C W H, this is formic acid. Hindi medium वाले भी स्टूडेंट इसी तरह लिख सकते हैं आराम से। एंड ए जी टू ओ, और ये इससे क्रिया करके ट्वाइस एजी ये प्रेसिपिटेट बनाता है, एक सिल्वर प्रेसिपिटेट बनता है और सी ओ टू यहाँ से निकल जाता है, plus H two plus C O two निकल गया ये, plus H two O plus H two O. इसमें ये प्रेसिपिटेट बनता है पीपीटी, वाइट पीपीटी, बहुत ही अच्छा शानदार। तो Tollens reagent reaction, Tollens reagent के साथ रिएक्शन formic एसिड करता है, जिसमें वाइट पीपीटी, एक पीपीटी बनता है सिल्वर का, कार्बन डाइऑक्साइड और सी ओ टू निकल जाता है। Reaction with Fehling solution, फेलिंग सॉल्यूशन, जब फेलिंग सॉल्यूशन से यानी फेलिंग विलियन से formic एसिड की रिएक्शन कराई जाती है यानी क्रिया कराई जाती है तो ये फेलिंग सॉल्यूशन को यानी फेलिंग विलयन को रिड्यूस कर देता है, अपचित कर देता है। H C double O H, this is formic acid plus copper oxide, ये फेलिंग सॉल्यूशन का सॉल्यूशन शॉर्ट में लिख दिया है मैंने। इसे हीट किया जाता है, फेलिंग सॉल्यूशन से रिएक्शन करके हीट किया जाए इसे। C U two O plus H two O plus C O two, ये रेड पीपीटी बनता है, कॉपर ऑक्साइड का रेड पीपीटी, यानी formic एसिड फेलिंग सॉल्यूशन को रिड्यूस करके एक रेड पीपीटी लाल प्रेसिपिटेट बना देता है सी यू टू ओ का, और H two O C O two निकल जाते हैं। ये इसकी दो इंपॉर्टेंट रिड्यूसिंग रिएक्शन है। कभी-कभी ये पूछ लिया जाता है कि formic एसिड की दो अपचायक रिएक्शन लिखिए, तो आप एक फेलिंग सॉल्यूशन और टॉलेंस रिएजेंट से क्रिया के बारे में लिख देंगे।